Action thriller जॉनर हम सभी मूवी फैंस का फेवरेट है, क्योंकि भाई edge of the seat experience देने वाली action थ्रिलर्स कौन ही मिस करना चाहेगा। तो अगर आप भी ऐसी ही बॉम्ब action series के तलाश में हैं जो आपकी फेवरेट सीरीज बनने का दम रखती है, तो आप एकदम सही चैनल और एकदम सही वीडियो पर हैं, क्योंकि आज हम top ten best action thriller series के बारे में बात करने वाले हैं। ये all time best action thriller series वाले वीडियो का थर्ड पार्ट है और इसमें Hindi डब्ड और English दोनों सीरीज आपको मिलेंगी। तो चलिए अब ज्यादा देरी किए बिना आज की action thriller राइड हम जल्दी से शुरू करते हैं। नंबर 10 पर एक high octane action thriller series है जो कॉन्स्पिरेसी ड्रामा लवर्स को बहुत पसंद आने वाली है। Best selling novel Point of Impact पर बेस्ड ये सीरीज शूटर एक एक्स मरीन कॉप को फॉलो करती है जो कुछ फॉल्स चार्जेस में फंस जाता है। अब ये खुद को और अपनी फैमिली को कैसे बचाएगा, यही सीरीज का थ्रिलिंग पार्ट है। दोस्तों इस सीरीज में action और थ्रिलिंग मोमेंट्स की तो कोई कमी नहीं है और अगर आपको सरप्राइजिंग ट्विस्ट अच्छे लगते हैं तो वो भी इसमें आपको मिल जाएंगे। अब इसके वीक पॉइंट्स की अगर बात करें तो इसकी स्टोरी और कैरेक्टर्स पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया है। कुछ सब स्टोरीज इसकी मेन स्टोरी में सेट नहीं होती हैं, बस यही इसका एक वीक पॉइंट है। इसके टोटल तीन सीजन है जिनमें एवरेज 40 टू 45 मिनट्स के एपिसोड्स हैं और Netflix पर यह सीरीज English में आप इंजॉय कर सकते हैं। नंबर नौ पर मार्शल आर्ट वाले action से भरपूर एक सुपर हीरो फैंटेसी सीरीज है वू असैसिन्स। ये सीरीज एक सुपर शेफ की कहानी दिखाती है जो अपनी नॉर्मल लाइफ से मैनकाइंड की सेवियर बनकर सामने आती है। दोस्तों इस सीरीज की action कोरियोग्राफी एकदम लाजवाब है और इसके फाइट सीन्स भी खुद एक्टर्स ने परफॉर्म किए हैं। लेकिन इस सीरीज में कुछ वीक पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि इसमें वीएफएक्स थोड़ा अनरियल फील होता है और इसकी कहानी भी थोड़ी सी मैसी नजर आती है। पर अगर आपको सिर्फ एक फैंटेसी एडवेंचर सीरीज देखनी है जिसमें action एकदम अच्छा है तो फिर Netflix पर Hindi में अवेलेबल इस सीरीज को आप ट्राई कर सकते हैं। नंबर आठ पर एक शॉकिंग क्लास सिस्टम की कहानी है। 2013 में आई सेम टाइटल वाली फिल्म पर बेस्ड सीरीज स्नोपियर्सर। एक डेडली अपोकलिप्स के बाद इसकी स्टोरी कंटिन्यूअसली मूविंग एक ट्रेन में आती है जहां पर सर्वाइवर्स को क्लास सिस्टम में डिवाइड किया गया है और हमारे हीरोज बस इसी क्लास सिस्टम को खत्म करना चाहते हैं। दोस्तों ये एक वेल मेड सीरीज है जिसके कैरेक्टर भी काफी वेल थॉट आउट हैं और इसकी कहानी को हम रियल लाइफ क्लास सिस्टम से भी रिलेट कर सकते हैं। तो ये सीरीज के स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं। अब अगर इसके वीक पॉइंट की बात करें तो कुछ पॉइंट्स पर इसके कैरेक्टर्स और इसकी स्टोरी थोड़ी सी ओवरली ड्रामेटिक हो जाती है। इसके अलावा सीरीज में सब कुछ सही है, action, ड्रामा और थ्रिल ये सब इसमें मिलेगा। एवरेज 40 टू 45 मिनट्स के एपिसोड्स के साथ ये सीरीज Netflix पर Hindi में अवेलेबल है। अगर आप एक इलेक्ट्रीफाइंग सुपर हीरो सीरीज देखने के मूड में हैं तो नंबर सात की ये मार्वल सीरीज लूक केज को ट्राई करना तो बनता है। ये सीरीज एक ऐसे सुपर हीरो की कहानी दिखाती है जो अपने एरिया से क्राइम कम करना चाहता है। इस सुपर हीरो सीरीज में action से लेकर वीएफएक्स तक सब कुछ बेहतरीन है। यहां तक कि इसके कैरेक्टर्स भी वेल मेड हैं जिनके पास एक क्लियर गोल है। अगर इसके वीक पॉइंट्स पर हम नजर डालें तो इसकी स्टोरी स्टार्टिंग में थोड़ी सी स्लो होती है, लेकिन जैसे ही action शुरू होता है स्टोरी इंटरेस्टिंग बन जाती है। इसके दो सीजन अब तक रिलीज हुए हैं जिनमें एवरेज 40 टू 50 मिनट्स के एपिसोड्स आपको मिलेंगे। इस action series को आप Disney plus Hotstar पर English में एंजॉय कर सकते हैं।
नंबर छह पर अपनी एरो से ही बवाल मचा देने वाले एवेंजर की action पैक्ड स्टोरी है मार्वल की ये सीरीज हॉकाई। एंड गेम के इवेंट्स के बाद हॉकाई अपनी फैमिली के साथ एक ट्रिप पर जाता है, लेकिन फैमिली टाइम पर भी उसे अपने सुपर हीरो अवतार में आने की नौबत आ जाती है। दोस्तों, ये एक ऐसी सुपर हीरो सीरीज है जिसमें एकदम well choreographed and well framed action मिलता है। वैसे तो इस सीरीज में वीक पॉइंट्स नहीं है, लेकिन इस सीरीज का जो स्कोप है वो काफी छोटा है क्योंकि ये एमसीयू से ज्यादा कनेक्टेड नहीं है और ये एक छोटी सी कमी इसमें रही है। Disney plus Hotstar पर यह सीरीज हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम लैंग्वेज में अवेलेबल है। सुपर हीरो फैंस तो इसे एक चांस जरूर दें। भाई गैंग वॉर्स वाली क्राइम थ्रिलर स्टोरीज पसंद करने वाले मूवी फैंस के लिए है ट्रू इवेंट से इंस्पायर्ड फिफ्थ नंबर की एक कोरियन सीरीज टोक्यो वाइस। ये सीरीज एक वेस्टर्न जर्नलिस्ट पर सेंटर्ड है जो टोक्यो में एक पब्लिकेशन के लिए काम करता है और ये जॉब उसे जापान के डेंजरस क्राइम वर्ल्ड के करीब लेकर जाती है। दोस्तों, ये एक हाई बजट सीरीज है जिसकी शूटिंग जापान में ही हुई है और इसके फाइट सीन्स भी एक्टर्स ने खुद परफॉर्म किए हैं। इसी वजह से इसकी स्टोरी एकदम रियलिस्टिक फील देती है। इस सीरीज में वैसे Action तो कम ही है, लेकिन फिर भी इंटरेस्टिंग स्टोरी और कैरेक्टर्स एकदम थ्रिलिंग एक्सपीरियंस ऑफर करते हैं। इसका एक ही सीजन अब तक रिलीज हुआ है जिसमें एवरेज वन आवर के एट एपिसोड्स हैं और Amazon Prime पर लायंस गेट प्ले के एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन के साथ आप इसे इंग्लिश में वहां एंजॉय कर सकते हैं। नंबर चार पर एक ऐसी कोरियन सीरीज है जो एक मोमेंट पर आपको हंसाएगी तो दूसरे मोमेंट पर edge of the seat experience भी देगी। 2021 में रिलीज हुई ये popular crime drama series Vincenzo. इसकी स्टोरी एक माफिया लॉयर को फॉलो करती है और जब ये लॉयर अपनी होमलैंड विजिट करता है तब स्टोरी का थ्रिलिंग साइड सामने आता है। दोस्तों, इस सीरीज में Action उतना ज्यादा नहीं है, लेकिन जितने भी Action सीन्स इसमें हैं वो सारे कमाल के हैं और डार्क कॉमेडी तो इसे और भी इंटरेस्टिंग बना देती है। बस इसके एपिसोड्स का लॉन्ग रनिंग टाइम इसका वीक पॉइंट बनता है। अगर आप Action के साथ कॉमेडी भी इंजॉय करना चाहते हैं तो विंसेंजो एकदम बढ़िया चॉइस है। Average one hour long twenty episodes इसमें हैं जिन्हें Netflix पर आप हिंदी में इंजॉय कर सकते हैं। नंबर तीन पर भाई Action का सुपर्ब डोज है। टॉम क्रूज की जैक रीचर मूवीज अगर आपको अट्रैक्ट करती हैं तो अमेजॉन ओरिजिनल ये अमेजिंग सीरीज रीचर उस यूनिवर्स का डीप एक्सपीरियंस आपको देगी। ये एक फॉर्मर मिलिट्री पुलिसमैन की स्टोरी है जो एक बार फिर से क्रिमिनल्स की वॉट लगाने निकला है। एकदम well choreographed and well executed action sequences इसका पहला स्ट्रॉन्ग पॉइंट है और एक्टर्स की अमेजिंग परफॉर्मेंस इसका दूसरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनती है। बस इसके विलन का जो कैरेक्टर है वो थोड़ा और बेटर हो सकता था। एक Action पैक्ड थ्रिलिंग राइड के लिए ये सीरीज सभी मूवी फैंस को ट्राई करनी चाहिए। फरवरी 2022 में रिलीज हुए इसके पहले सीजन में एवरेज 40 टू 50 मिनट्स के आठ एपिसोड्स हैं जिन्हें Amazon Prime पर आप इंग्लिश में एंजॉय कर सकते हैं। नंबर दो पर एक बहुत ही डार्क थ्रिलर सीरीज है जिसमें विजिलांटीज और पुलिस की मोरालिटी पर सवाल उठाए गए हैं। 2019 में रिलीज हुई ये limited series Watchmen same title वाली डीसी कॉमिक पर बेस्ड है। जब मास्क्ड विजिलांटीज को गवर्नमेंट क्रिमिनल्स का दर्जा देती है तब एक डार्क रिवॉल्यूशन की शुरुआत होती है। इस सीरीज की अमेजिंग राइटिंग और इसका डायरेक्शन इसकी डार्क स्टोरी को एकदम परफेक्टली प्रेजेंट करता है। इस सीरीज में वीक पॉइंट्स तो एकदम ना के बराबर हैं, सिर्फ Action की एक्सपेक्टेशन लेकर इसे मत देखिएगा क्योंकि Action से ज्यादा मैजिकल है इसकी थीम, इसकी स्टोरी। ये एक मिनी सीरीज है तो ये आपका ज्यादा टाइम नहीं लेगी। नाइन एपिसोड्स के साथ ये सीरीज Disney plus Hotstar पर इंग्लिश में अवेलेबल है।
भाई आज के टाइम में शायद कोई भी मूवी लवर ऐसा नहीं होगा जिसने मार्वल का नाम ना सुना हो, पर ऐसे शायद काफी लोग हैं जिन्होंने मार्वल की सबसे फाइनेस्ट सीरीज अब तक नहीं देखी है, तो उन्हीं के लिए है नंबर वन पर मार्वल की सबसे finest action thriller series Daredevil. ये सुपर हीरो सीरीज एक ब्लाइंड लॉयर की कहानी है जो देख तो नहीं सकता है, लेकिन उसके बाकी सेंस किसी अमेजिंग सुपर पावर से कम भी नहीं है, और ये लॉयर लॉस ब्रेक करके भी अपनी सिटी को सेफ रखने की कोशिश करता है। इस सीरीज की action कोरियोग्राफी से लेकर इसके वेल रिटन कैरेक्टर्स तक सब कुछ नियरली परफेक्ट है। तो अगर अब तक आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो Disney plus Hotstar पर ये English में अवेलेबल है, इसे अभी जाकर देखिए। इन धमाकेदार action thriller शोज की ही तरह ये चैनल भी एकदम धमाकेदार है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके the choice box family का हिस्सा बन जाइए। और मैं प्रॉमिस करता हूं कि आपका टाइम डिजर्व करने वाली ऐसी ही बेस्ट एंटरटेनर्स मैं हमेशा आपके लिए लाता रहूंगा। इस वीडियो का पिछला पार्ट देखने के लिए लेफ्ट वाले वीडियो पर क्लिक कीजिए और लिस्ट अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करके अप्रिशिएट जरूर करना। Thanks for watching the video guys, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।